Hello students, welcome to the course of ICT and today's topic is projectors. तो एक नज़र उन पॉइंट्स को देख लेते हैं जिनको हम आज के Lecture में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, पहला पॉइंट है आपका स्लाइड प्रोजेक्टर, राइट। इसके बाद में हम डिस्कस करेंगे ओ एच पी या यानी ओवरहेड Projectors, राइट। इसके अलावा हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एल सी डी Projectors, राइट। तो ये तीन पॉइंट्स हैं जिसको हमें डिस्कस करना है। तो बस एक एक करके स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं स्लाइड Projectors को, राइट, कि स्लाइड प्रोजेक्टर क्या होता है। तो एक तो पहली बात तो ये है कि आज के टाइम में ये Projectors यूज़ नहीं होते हैं, ठीक है, ये आउटडेटेड Projectors हैं। बट इनकी क्या Technology है, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे होंगे कि ये, ये प्रोजेक्टर है, ठीक है। यहाँ जो है नेक्स्ट और बैक करने का बटन है, ठीक है। और एक ये जो स्लाइड रोलर आपको दिखाई दे रहा है, इसी के बीच में ग्लास बेस्ड स्लाइड्स जो हैं, फोटोग्राफिक स्लाइड्स, वो आ, इसी के अंदर रखी जाती हैं, राइट। और इसी की हेल्प से ही जो है ये प्रोजेक्शन जो होता है, जो इमेज दिखाई देती है स्क्रीन पे, वो इसी स्लाइड के बिहाफ पे ही होता है, राइट। यहाँ पे आपको एक लेंस दिखाई दे रहा है ना, तो आ, अब आ, इसको आप समझ लीजिए कि आ, ये आ, <clears throat> स्लाइड प्रोजेक्टर जो है एग्जैक्टली है क्या। तो देखिए, स्लाइड प्रोजेक्टर एक ऐसा डिवाइस है, ठीक है, जो मैकेनिकल और ऑप्टिकल मेथड के द्वारा जो फोटोग्राफिक जो स्लाइड्स हैं, ठीक है, उसके थ्रू इमेज को व्यू करने का काम करती है, राइट। उसके अलावा जो है इसके अंदर कुछ कुछ ऐसे ऐसे जिसके पार्ट्स जो हैं वो उसके बारे में बताया गया है कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें लगी होती हैं। तो एक इलेक्ट्रिक लाइट बल्ब लगा होता है, ठीक है, एक फोकसिंग लेंस लगा होता है, एक रिफ्लेक्टर लगा होता है, ठीक है, कंडेंसिंग लेंस लगा होता है, एक होल्डर लगा होता है जो इस, इस लेंस को होल्ड करके रखता है। तो इस तरीके की चीज़ें जो है, इस तरीके की डिवाइसेस जो हैं इस प्रोजेक्टर के अंदर लगी होती हैं, राइट। यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं कि एक फॉरवर्ड करने का, एक बैक करने का बटन है कि ये जो स्लाइड्स हैं इसकी जो इमेजेज हैं जब डिस्प्ले किया जाता है स्क्रीन पे, तो मान लिया हमने एक स्लाइड को डिस्प्ले किया है, हम नेक्स्ट वाले को करना चाहते हैं तो नेक्स्ट बटन, और पीछे वाले को करना चाहते हैं तो ये बैक वाली बटन है ना, इसके थ्रू जो है किया जाता है, राइट। इसके अलावा देखिए एक, एक यहाँ पे हीट ऑब्जर्विंग ग्लास लगा होता है, ठीक है, जो कि कंडेंसिंग लेंस जो है और जो स्लाइड्स हैं उसके बीच में लगा होता है, ताकि जो स्लाइड्स की डैमेजिंग है उसको जो है क्या किया जाए, अवॉइड किया जा सके, राइट। और ये जो ग्लास है, ठीक है, ये इंफ्रारेड को एब्जॉर्ब करता है। अब देखिए जब लाइट जो है ट्रांसपेरेंट जो स्लाइड है, ठीक है, और जो लेंस है जब उसके बीच में पास होती है, ठीक है, तो इमेज जो है वो क्या हो जाता है, लार्ज हो जाता है, और उसी को जो है उस लार्ज इमेज को ही स्क्रीन पे प्रोजेक्ट किया जाता है, राइट। तो जो ऑडियंस है, ठीक है, उसके रिफ्लेक्शन से जो व्यू होता है वो उनको दिखाई देता है, है ना, जो रिफ्लेक्शन होता है फिर इमेज का उससे उनको दिखाई देता है।
देखिए जो इमेज है, ठीक है, उसको एक नीट एंड क्लीन जो है स्क्रीन के ऊपर भी प्रोजेक्ट किया जाता है, ठीक है, और ये तब किया जाता है इसके लिए ताकि हमें जो एक क्लोज़र व्यू जो है वो दिखाई पड़े। अब देखिए स्लाइड प्रोजेक्टर जो है ये कॉमनली 1950 और 60 के टाइम में जो है इंटरटेनमेंट के लिए और फैमिली में जो है फैमिली गैदरिंग में ये स्लाइड के थ्रू जो है डिस्प्ले कराने का काम किया जाता था, है ना, इंटरटेनमेंट के पर्पज़ से। तो इसके बाद में Technology और इन्हेंस हुई, फिर आगे जो है ओवरहेड Projectors यूज़ होने लगे, फिर उसके बाद में आप जानते हैं एलसीडी Projectors यूज़ होने लगे, राइट। तो ये जो है 1950 और 60 के टाइम में जो है ये स्लाइड Projectors यूज़ हो रहे थे, राइट। तो हम लोग नेक्स्ट अब बात करेंगे कि ओवरहेड Projectors, राइट। देखिए ओवरहेड प्रोजेक्टर यानी ओ एच पी जो है वो आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे, है ना, या यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये कैसा दिखता है, है ना। तो इस तरीके का ये दिखता है। यहाँ पे आप ये नीचे जो लेंस दिखाई दे रहा है आपको, राइट, यहाँ पे क्या होता है कि जो पेपर है जिसके ऊपर कंटेंट लिखे गए हैं, ठीक है, वो इसके ऊपर रखा जाता है और इसी को जो है रिफ्लेक्ट कराया जाता है इस यहाँ पे जो लगी हुई है, जो यहाँ पे लेंस लगे हुए हैं, इसकी हेल्प से क्या हो जाता है, स्क्रीन के ऊपर क्या कराया जाता है, रिफ्लेक्ट कराया जाता है। तो ये जो है इसके बारे में बात कर रहे हैं आगे। तो ये पूरा ओवरऑल एक डिज़ाइन जो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से इसको यहाँ पे एक स्टैंड लगा हुआ है, ठीक है, स्टैंड की हेल्प से जो ये प्रोजेक्टिंग लेंस है वो इससे बंधा हुआ है, ठीक है। इसके बाद में जो यहाँ पे ये नीचे लेंस आपको दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर प्लास्टिक सीट होती है पतली सी, और उसी के ऊपर कंटेंट लिखा जाता है या पैरेलली भी लिखा जाता है, पहले से भी लिखा के रखा जा सकता है या पैरेलली भी लिख के जो है यहाँ पे डिस्प्ले स्क्रीन पे किया जा सकता है। अब देखिए ओवरहेड प्रोजेक्टर भी स्लाइड प्रोजेक्टर की तरह ही, ही लाइट का इस यूज़ करता है, ठीक है, ताकि जो इमेज है वो इनलार्ज करके स्क्रीन पे प्रोजेक्ट कर करा जा सके, राइट। इसके अलावा देखिए क्या होता है कि जो आ, इसके ये ओ एच पी जो है ये लागू करता है कि जो स्मॉल डॉक्यूमेंट हैं या पिक्चर हैं, ठीक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस के बीच में शेयर किया जाए, लार्ज करके उसको क्या किया जा सके, शेयर किया जा सके, है ना। तो ये अलाउ करता है ओवरहेड प्रोजेक्टर। बाकी इसको आपने जो इमेज में अभी जस्ट देखा था कि लेंस लगे होते हैं, उसी के ऊपर प्लास्टिक सीट रखी जाती है, है ना, उसी को जो है रिफ्लेक्ट कराया जाता है स्क्रीन पे। तो अब देखिए ओवरहेड प्रोजेक्टर के अंदर जो सोर्स होता है, ठीक है, क्या होता है, ओवरहेड प्रोजेक्टर के अंदर जो सोर्स होता है वो क्या होता है, एक पेज साइज सीट होती है, है ना, जो ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक फिल्म की बनी होती है, राइट। इसी के अंदर जो है इमेज जो है हो या हैंड रिटन जो है मटेरियल हो, ठीक है, प्रिंटेड मटेरियल हो, उसको रखा जाता है, है ना। और उसी को जो है क्या कर, किया जाता है, वो उसको ग्लास बेस्ड एक जो प्लेट लगा होता है, जिस जो एक लेंस लगा होता है, उसी के ऊपर रख के, है ना, उसी के ऊपर क्या किया जाता है, रख के उसी का मिरर जो बना के स्क्रीन पे क्या किया जाता है, डिस्प्ले किया जाता है, है ना। तो ये इसकी वर्किंग है कि जो ओवरहेड प्रोजेक्टर है वो कैसे काम करता है। तो उसमें मेन जो मटेरियल होता है वो एक प्लास्टिक फिल्म होती है पतली सी, है ना, उसी के ऊपर जो है कंटेंट जो है प्रिंटेड होते हैं या हैंड रिटन होते हैं, राइट। तो जब उसको लेंस पे रखा जाता है और उसी का एक मिरर जो है क्रिएट करके स्क्रीन पे डिस्प्ले किया जाता है, तो हमें जो है प्रोजेक्टेड मटेरियल जो है या कन, या कंटेंट होता है स्क्रीन के ऊपर दिखाई देता है, राइट। चाहे वो ऐसे मटेरियल हो, टेक्स्ट बेस्ड मटेरियल हो, है ना, इमेज हो या वीडियोस हो, है ना, तो, तो हमें जो है मैटर जो है वहाँ पे दिखाई पड़ता है। अब देखिए जो प्रेजेंटर होता है, जो प्रेजेंट कर रहा होता है, ठीक है, वो आ, जब उसका कंटेंट जो है स्क्रीन के ऊपर रखा जाता है तो वो स्क्रीन की तरफ नहीं देखता है, ठीक है, वो किसको देखता है, जहाँ पे मटेरियल रखा गया है, जो लेंस के ऊपर जो सीट रखी गई है उसको देखता है, ठीक है, उसको देख के वो क्या करता है, वो डिस्प्ले कराता है ना, वो क्या कराता है कि एक एक करके डिस्प्ले कराता जाता है। तो कुल मिला के वो स्क्रीन की तरफ ना देख के वो क्या देखता है, वो अपने कंटेंट की तरफ देखता है, है ना, जो प्रेजेंट कर रहा होता है। इसके अलावा देखिए कुछ जो है डिफरेंसेस ऐसे हो जाते हैं कि जैसे मान लिया जो पेपर साइज है वो ट्रांसपेरेंसी जो है वाली साइज पेपर साइज है, ठीक है, वो लार्ज हो, जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा बड़ी हो, है ना, तो ये कुछ डिफरेंसेस हो जाते हैं। जबकि ऐसा रिक्वायरमेंट जो है वो उस उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए कि मान लीजिए ये लेंस है तो वो उसी के उसी सीट जो है वो जो सीट जिस जिस पे जिसके ऊपर कंटेंट हैं, ठीक है, तो वो इसी के हिसाब से हों, है ना, वो लार्ज होंगे तो फिर डिफरेंस हो जाएगा, है ना, कि मटेरियल जो डिस्प्ले हो रहा है वो कट के आएगा, राइट, तो ऐसा ना हो। इसके अलावा देखिए क्या होता है कि जैसे मान लिया मैटर कई सारा है, ठीक है, तो जो जो पेपर सीट है उसको फोल्ड करके ताकि हम आगे की तरफ या पीछे की तरफ जो है फॉरवर्ड कर सकें या बैकवर्ड कर सकें, तो इसके लिए पूरा जो है मैटर जो है उस पेपर सीट के अंदर एक एक सीक्वेंस में रखा जाता है, फोल्ड करके रखा जाता है, ताकि हम आगे जाना चाहते हैं तो आगे की तरफ को दिखाएँ, अगर हम पीछे का मैटर दिखाना चाहते हैं तो पीछे के मैटर को दिखाएं। अब देखिए इसमें जो है आ, कुछ ऐसे पार्ट्स लगे होते हैं, ठीक है, जैसे जैसे कि कंडेंसर है, है ना, कंडेंसर लगा होता है ना। कंडेंसर देखिए इसका क्या रोल है, क्योंकि जो फोकसिंग लेंस है, ठीक है, वो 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 जो है स्मॉलर साइज लगभग टेन सेंटीमीटर की होती है, राइट। तो तो क्या होता है कि इस स्मॉलर साइज से की वजह से जो डिस्प्ले होने वाला कंटेंट है, ठीक है, जो डिस्प्ले होने वाला कंटेंट है उसकी जो है ट्रांसपेरेंसी जो है कम हो जाती है, तो उसी को बढ़ाने के लिए, है ना, ये कंडेंसर का इस्तेमाल होता है इसके में।
इसके बाद में एक फोकस एडजस्टमेंट होता है ताकि हम फोकस को जो है कम ज़्यादा कर सकें। जैसे मान लीजिए स्क्रीन दूर है तो कम ज़्यादा उसको, उसके जो है प्रोजेक्शन को किया जा सके, उसके लिए फोकस एडजस्टमेंट होता है। अब देखिए दूसरा कंपोनेंट है सोर्स ऑफ इल्यूमिनेशन, है ना। तो ये क्या होता है, तो देखिए जो most of the overhead projectors होते हैं, ठीक है, उसमें एक extremely high power halogen lamp लगा होता है ना, जो लगभग साढ़े सात सौ से हज़ार वाट जो है पावर कंज्यूम करता है। तो ये इसकी मेल्टिंग को आ, कम करने के लिए भी एक हाई फ्लो ब्लोअर लगा होता है, है ना, ताकि इसको मेल्टिंग से बचाया जा सके, क्योंकि जो ये हैलोजन है वो बहुत ज़्यादा हीट जो है क्या करता है, जनरेट करता है ना। तो इसको बचाने के लिए जो है हाई फ्लो ब्लोअर एक लगा होता है ना, ताकि उसको उसको थोड़ा सा कूल रखे। अब देखिए हम लोग बात करते हैं एलसीडी Projectors की। तो ये आप डायग्राम में यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं कि इस एलसीडी प्रोजेक्टर है और आज के टाइम में यही Projectors जो हैं वो यूज होते हैं, है ना। तो ये कैसे आप देखते हैं कि किस तरीके से यूज होते हैं, तो इसको हम लोग किसी लैपटॉप से, computer से, है ना, इवन मोबाइल से भी कनेक्ट करके हम लोग इसको क्या करते हैं, चला सकते हैं, है ना। जो वाईफाई टाइप के Projectors हैं उसको इस तरीके से किया जा सकता है, है ना, रन किया जाता है। बट मोस्टली जो आप देख रहे होते हैं कि कॉमनली जो यूज़ हो रहा है प्रोजेक्टर, ठीक है, तो लैपटॉप में, डेस्कटॉप में उसको कनेक्ट करके जो भी मटेरियल उसमें रन कराया जाता है वो उसको प्रोजेक्ट किया जाता है स्क्रीन के ऊपर, है ना। तो ये एक ओवरऑल जो है एलसीडी Projectors की के बारे में बात हो रही है। देखिए एलसीडी प्रोजेक्टर जो है एक video प्रोजेक्टर है, है ना, जो कि video डिस्प्ले करने के लिए, इमेज डिस्प्ले करने के लिए या computer का डा, डाटा जो है वो स्क्रीन के ऊपर या फ्लैट सरफेस के ऊपर जो है डिस्प्ले करने का, के लिए यूज होता है, है ना। तो ये जो है एलसीडी प्रोजेक्टर जिसको आप कह रहे हैं, ठीक है, वो स्लाइड प्रोजेक्टर या ओवरहेड प्रोजेक्टर की तरह ही एक मॉडर्न प्रोजेक्टर है। देखिए इमेज को डिस्प्ले करने के लिए जो एलसीडी Projectors हैं, ठीक है, वो लैंप से प्रिज्म की तरफ लाइट सेंड करते हैं, जो कि तीन अलग-अलग पैनल्स में जो है वो क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है, ठीक है, रेड के लिए, ग्रीन के लिए और ब्लू के लिए, राइट। ताकि जो रेड सिग्नल्स हैं, ब्लू सिग्नल्स हैं या ग्रीन सिग्नल्स, video सिग्नल्स हैं, उसमें जो है क्या हो जाता है, ये उसके पैनल्स में सेपरेट हो जाता है। अब देखिए चूँकि जो लाइट है वो पोलराइज्ड जो लाइट है, ठीक है, वो पैनल्स के थ्रू पास होती है, तो जो इंडिविजुअल पिक्सेल्स हैं, ठीक है, जो इंडिविजुअल पिक्सेल्स हैं वो लाइट को पास करने के लिए ओपन किए जा सकते हैं, ठीक है, ओपन हो सकते हैं, या उसको ब्लॉक करने के लिए, ठीक है, क्लोज हो सकते हैं।
अब देखिए ये जो कम्बिनेशन है, ठीक है, ओपन और क्लोज्ड पिक्सल का, ठीक है, ये जो कम्बिनेशन है, ठीक है, ये क्या करता है, ये प्रोड्यूस करता है wide range of colours and shades, है ना, जो कि प्रोजेक्टेड इमेज में आ, होती हैं, है ना। तो आ, क्या करता है कि वाइड रेंज ऑफ कलर्स जो है या शेड जो है वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है, इस कम्बिनेशन में जो कि क्लोज्ड, ठीक, ठीक है, पे जो पिक्सल्स हैं, ठीक है, ओपन पिक्सल्स या क्लोज सर्किट क्लोज पिक्सल्स हैं, ठीक है, इनके कम्बिनेशन में जो है क्या करता है, वाइड रेंज ऑफ कलर्स और शेड जो है वो प्रोड्यूस करता है, राइट। अब देखिए एलसीडी प्रोजेक्टर के कुछ कंपोनेंट है, जैसे आ, कि प्रोजेक्शन सरफेस, ठीक है, कि जहाँ पे हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, कंटेंट को या मैटर्स को, ठीक है, तो तो जो सरफेस है, ठीक है, वो अगर बेस्ट क्वालिटी इमेज हमें देखना है, ठीक है, तो या तो ब्लैंक वाइट हो, ठीक है, ग्रे हो या ब्लैक हो सकता है। देखिए जो प्रोजेक्टेड इमेज है उसका कलर जो है वो दोनों, उसके लिए दोनों फैक्टर हैं, ठीक है। जो प्रोजेक्शन का सरफेस है, ठीक है, यानी जो हमारा जो बैकग्राउंड है जहाँ पे हम लोग उसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो सरफेस भी उसके लिए फैक्टर है, ठीक है। दूसरी बात जो है प्रोजेक्टर की क्वालिटी भी एक फैक्टर है। तो वाइट सरफेस जो है वो न्यूट्रल कलर है और प्रोजेक्शन के लिए जो है वो सबसे अच्छा वही कलर माना गया है, राइट। तो अगर हमें अच्छी क्वालिटी इमेज जो है देखनी है उस स्क्रीन पे या सरफेस पे, तो जो बैकग्राउंड कलर है वो हमें वाइट सरफेस ही, वाइट कलर का ही रखना होता है, तभी हमें अच्छे जो है क्वालिटी का इमेज हमें दिखाई पड़ेगा। तो बस आज के Lecture में बस इतना ही। Thank you, thank you so much.